Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. ये देखिए खूबसूरत एमरिलिस के फूल जो हैं मेरे garden में खिल रहे हैं। Amaryllis lilly इसे कहते हैं, लिली की वैरायटी है और काफ़ी कलर्स में आता है, लेकिन मेरे पास ये रेड कलर में है और काफ़ी टाइम से था, लेकिन जब हमने घर में शिफ्टिंग की तो जो है ये प्लांट मेरा मर चुका था, बल्ब्स इसके जो है ख़राब हो चुके थे। तो फिर मुझे किसी से, किसी से जो है इसके बल्ब्स मिले थे, तो मैंने इसे फिर से अपने garden में जो है दो साल हो गए हैं, दो साल हो गए होंगे इसे ऐड किए हुए, बल्ब्स दिए थे। तो पहले एक ही प्लांट निकला इसमें से, तो आपको पता ही है काफ़ी जल्दी से मल्टीप्लाई होता है। तो अब ये काफ़ी एक बुशी प्लांट हो गया है और इस साल जो है मुझे इसमें फ्लावरिंग भी देखने में मिल गई। और जो मेरे पास पहले Amaryllis lilly का प्लांट था उसमें जो है क्रीम कलर के फ्लावर्स आते थे और उसमें रेड लाइनिंग थी, बहुत ही प्यारा शेड था वो। और इसमें पहले भी जो है एक स्टिक निकली थी और फ्लावरिंग हो चुकी है और ये जो फ्लावर्स है पूरे स्पेंट हो चुके हैं। एक जो स्टिक में जो है तीन फ्लावर्स इसके निकले थे और ये सूख चुके हैं, तो मैंने वीडियो नहीं बनाई। तो अब जो ये नया एक स्टॉक निकला है इसमें ना चार बर्ड्स निकली हैं, दो तो खिल चुकी हैं, ये देखिए दो अभी खिलने वाली हैं। तो जब दो खिलती हैं, इकट्ठे नहीं खिलती हैं, ये दो ख़त्म हो जाती फिर दो और खिलती हैं। पहले भी इसी चक्कर में मेरे दो फूल ख़त्म हो गए तो एक ही खिला था, तो मैंने अभी वीडियो बनाई है। तो अब ज़रा इसके पोट के भी दर्शन कर लेते हैं कि ये फूल तो बहुत सुंदर है, लेकिन पोट की हालत भी आप देख लीजिए, आपको हंसी आ रही होगी पोट को देख के। एक्चुअली ये पोट नहीं है, ये जो मोप होता है ना, जो bucket हमें लेते हैं, तो वो वाली थी, ख़राब हो चुका था, तो उसमें मैंने लगाया हुआ है इसे। दो साल से इसमें लगा हुआ है। जैसे मुझे बल्ब लग, मिले थे तो मैंने इसमें लगाया था। ये देखिए बल्ब भी आपको जैसे अनियन होता है ना, काफ़ी बड़े साइज़ का इसका बल्ब होता है, वो भी बाहर को आ रहा है बेचारा, और बहुत ही जल्दी से मल्टीप्लाई होता है। तो इसमें मैंने लगाया था, दो साल से इसमें लगा हुआ है। अब तो ये बिल्कुल रिपोर्टिंग भी मांग रहा है और पॉट भी बिल्कुल जो है ख़त्म हो चुका है, प्लास्टिक का आपको पता है। तो मैंने इसमें इसे लगा दिया और देखिए कितने खूबसूरत मुझे फूल भी मिल गए। तो इससे हमें ये मतलब कि सीखने को मिलता है कि जब भी हम Gardening करें तो हम ये कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते कि हमें सेरेमिक के या क्ले के, सीमेंट के, टेराकोटा के सुंदर सुंदर पॉट्स चाहिए, ठीक है ना। किसी भी वेस्ट कंटेनर में, प्लास्टिक बैग्स में, किसी भी जगह आप Gardening कर सकते हैं, कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं है। अगर आपने अपने इन्वायरमेंट को सेव करना है, आप में जो है Gardening का कीड़ा है, है आपकी जो है हॉबी है, आपका शौक़ है, तो आप उसे पूरा कर सकते हैं, ठीक है ना। कोई भी पॉट ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ, अगर हम पॉट ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं, ये नहीं कि पॉट ख़रीदें ही ना, आपके बजट में है, सुंदर सुंदर पॉट्स ख़रीदिए, अपने garden को और भी सुंदर बनाइए। लेकिन अगर आप में वैसे gardening शौक़ है और आप ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहते हैं तो आपके आसपास ही बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें आप जो है अपने gardening में एज़ अ पॉट के रूप में यूज़ कर सकते हैं और अपने जो है gardening के शौक़ को भी पूरा कर सकते हैं और आपका जो है कोई खर्चा भी नहीं लगेगा, ठीक है ना। देखिए टूटे हुए प्लास्टिक कंटेनर में ऊपर से देखने में इतने खूबसूरत लग रहे हैं, अगर कोई नीचे देखेगा तो पता लगेगा कि पॉट की हालत क्या है। लेकिन फूल तो फूल ही हैं, चाहे वो सेरामिक के पॉट में खिलें या वेस्ट प्लास्टिक कंटेनर में। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।